Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो आप लोगों का आज नाइन्थ क्लास की संपूर्ण History का टेस्ट है। नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज के जो क्वेश्चन है उसमें ऑप्शन नहीं होंगे और ना ही आंसर होगा, केवल क्वेश्चन होंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इस चैप्टर में से हैं। यदि आप थर्टी में से ट्वेंटी नाइन कर पाते हैं, इसका मतलब आप बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हो। तो आज जो आंसर है इसका वो नेक्स्ट वीडियो में आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो ईमानदारी से कॉपी पेन लेकर बैठिए और अपने आंसर जो है वो अपनी कॉपी पर लिख लीजिए। क्वेश्चन फर्स्ट है, विशाल अन्नागार तथा विशाल स्नानागार किस सभ्यता में मिले हैं? विशाल अन्नागार तथा विशाल स्नानागार किस सभ्यता में मिले हैं? तो यदि आपने आंसर याद किए हैं वाकई में तो इसका आंसर आप फटाफट लिख ही लोगे। तो आज आपके 29 या 28 मार्क्स तो आने ही चाहिए। क्वेश्चन टू है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी? सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी? क्वेश्चन नंबर थ्री, वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? जन्म पर आधारित थी या कर्म पर आधारित थी? नेक्स्ट है, वक्राकार ईंटों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? वक्राकार ईंटों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? एक क्वेश्चन है कि अलंकृत जो ईंटें थी वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं, लेकिन यहाँ पूछा है वक्राकार ईंटों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन फाइव, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से ग्यारह बड़े कमरों के बड़े भवन की रचना मिली है? सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से ग्यारह बड़े कमरों के बड़े भवन की रचना मिली है? नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से तीन समाधि मिली है? सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से तीन समाधि मिली है? नेक्स्ट है क्वेश्चन सेवन, कालीबंगा की खोज किसने व कब की? कालीबंगा की खोज किसने और कब की? क्वेश्चन नंबर एट, तेईसवें जैन तीर्थकर कौन थे? तेईसवें जैन तीर्थकर कौन थे?
क्वेश्चन नंबर नाइन, मोक्ष प्राप्त करने के लिए महावीर स्वामी ने कौन से उपाय बताए? मोक्ष प्राप्त करने के लिए महावीर स्वामी ने कौन से उपाय बताए? तो जो लोग याद नहीं कर रहे थे और केवल तुक्के मारने का कोशिश कर रहे थे, तो आज के टेस्ट से पता चल जाएगा कि वाकई में कितने बच्चे जो हैं वो सही से वीडियो सुन रहे हैं और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस नाम से जाना जाता है? बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस नाम से जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत एशिया महाद्वीप में कहाँ स्थित है? भारत एशिया महाद्वीप में कहाँ स्थित है? नेक्स्ट है क्वेश्चन ट्वेल्व, सम्राट अशोक के पुत्र व पुत्री को श्रीलंका में संरक्षण किसने प्रदान किया था? सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री को श्रीलंका में संरक्षण किसने प्रदान किया था? नेक्स्ट है, वियतनाम किस राज्य का आधुनिक नाम है? वियतनाम किस राज्य का आधुनिक नाम है? बृहत्तर भारत के चैप्टर में से ये क्वेश्चन लिया गया है। नेक्स्ट है, दक्षिण में चोल साम्राज्य के किस प्रतापी शासक का मलाया द्वीप समूह पर व्यापारिक नियंत्रण था? दक्षिण में चोल साम्राज्य के किस प्रतापी शासक का मलाया द्वीप समूह पर व्यापारिक नियंत्रण था? क्वेश्चन फिफ्टीन, मुद्रा राक्षस किसका नाटक है? मुद्रा राक्षस किसका नाटक है? नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटीन, कालिदास के प्रसिद्ध महाकाव्य कौन-कौन से हैं? कालिदास के प्रसिद्ध महाकाव्य कौन-कौन से हैं? ध्यान रखना है, नाटक नहीं पूछा है, महाकाव्य कौन-कौन से हैं। क्वेश्चन सेवनटीन, आर्य समाज की स्थापना कब की गई? आर्य समाज की स्थापना कब की गई? भारत का प्रथम समाचार पत्र कब प्रकाशित हुआ? भारत का प्रथम समाचार पत्र कब प्रकाशित हुआ?
नेक्स्ट क्वेश्चन 19, आधुनिक भारत के निर्माता किसे कहा जाता है? आधुनिक भारत के निर्माता किसे कहा जाता है? तो वास्तविक जो तैयारी है वो तो आपको अब पता चलेगी जब आप इनके आंसर देंगे। तो इसी तरीके से प्रश्न एग्जाम में आ जाते हैं। मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए? मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए? क्वेश्चन 21, पृथ्वीराज चौहान गद्दी पर कब बैठे? पृथ्वीराज चौहान तृतीय गद्दी पर कब बैठे? नेक्स्ट 22, खातौली का युद्ध कब हुआ? खातौली का युद्ध कब हुआ? क्वेश्चन 23, मीराबाई ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? मीराबाई ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया? गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ? गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ? नेक्स्ट है 25, राव मालदेव के सेनापति कौन थे? राव मालदेव के सेनापति कौन थे? क्वेश्चन 26, राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहा जाता है? राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहा जाता है? तो फटाफट से अपने आंसर जो हैं वो लगाते जाइए, क्योंकि 3 या 4 सेकंड से ज़्यादा आपको आंसर लिखने में टाइम नहीं लगता है यदि आप आंसर जानते हैं। 27 क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन की घटना कब हुई? चिपको आंदोलन की घटना कब हुई? 28 क्वेश्चन, तेरह ताली नृत्य किसकी प्रार्थना में किया जाता है? तेरह ताली नृत्य किसकी प्रार्थना में किया जाता है? संत दादू दयाल के कितने शिष्य थे? संत दादू दयाल के कितने शिष्य थे? लास्ट क्वेश्चन है, मारवाड़ के पंच पीर कौन-कौन से हैं? मारवाड़ के पंच पीर कौन-कौन से हैं?
तो इसके जो आंसर हैं वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दिए जाएँगे। तो यहाँ आपको पता चल जाएगा कि आपने कितने आंसर जो हैं वो सही किए हैं और आपकी तैयारी जो है वो कैसी चल रही है। यूँ ही सिलेक्शन नहीं होता है, सिलेक्शन कराने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.